Lock Down के दौरान प्रदेश के अलग अलग जिले में फंसे लोगों को अब उनके घर पहुंचाया जा रहा है, जिससे प्रवासियों में खुशी का माहौल है।
देश भर में Lock Down के दौरान फंसे मजदूरों को उनके गृह राज्यों तक पहुंचाने के लिए तमाम इंतजाम किए गए। हरियाणा से भी ट्रेन और बसों के जरिए प्रवासियों को भेजने की व्यवस्था की गई है। इसी कड़ी में फरीदाबाद से पहली ट्रेन मध्य प्रदेश के लिए रवाना हुई, जिसमें करीब चौदह सौ लोगों को भेजा गया। वहीं इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का भी पूरी तरह से ख्याल रखा गया। साथ ही सफर में लोगों को किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए खाने पीने की व्यवस्था भी की गई।
हमारे यहाँ से आज दो ट्रेन जानी हैं। एक साढ़े नौ बजे है जो दमोह मध्य प्रदेश में जाएगी और उसमें लगभग चौदह सौ लोग ट्रैवल कर रहे हैं, जिनकी बोर्डिंग अभी चल रही है सुबह से। इसके बाद सेकंड ट्रेन लगभग एक बजे जाएगी जो ग्वालियर मध्य प्रदेश के लिए ही रवाना होगी और उसकी भी हमें चौदह सौ लोगों को ले जाने की अनुमति उसमें मिली है।
वहीं घर वापसी को लेकर लोगों में खुशी दिखाई दी और उन्होंने प्रशासन का धन्यवाद किया।
कहाँ जा रहे हो?
मध्य प्रदेश रीवा जा रहा हूँ सर।
तो ये दमोह तक जाएगी?
जी हाँ, वहाँ से हमको बस में ले जाने की व्यवस्था करेंगी वहाँ।
तो क्या खाने पीने को भी दिया?
खाने पीने को दिया, पानी दिया और बन दिया हुआ है। व्यवस्था सारी ठीक है सर। वहाँ भी जहाँ रुके थे वहाँ भी मेडिकल ठीक से हुआ।
मेरे से ऑनलाइन फॉर्म भरा था और सुबह टाइम फोन आया कि आपको फरीदाबाद पहुँचना है आठ नौ बजे।
हाँ। अच्छा।
बस ये जानकर और उस बाद में रात आज रात को ही भरा था और रात में फोन आ गया।
इसके साथ ही भिवानी जंक्शन से दादरी से करीब चौदह सौ चालीस मजदूरों को बिहार के किशनगंज के लिए रवाना किया गया। ट्रेन में बैठकर मजदूरों ने राहत की सांस ली। इस मौके पर दादरी के अतिरिक्त उपायुक्त मोहम्मद इमरान रजा भी मौजूद रहे। प्रवासी मजदूरों को फूलों की बरसात के साथ सम्मानित भी किया गया।
देखिए, ये जो अभी ट्रेन गई है ये चरखी दादरी से ही जो श्रमिक थे, ये करीब चौदह सौ चालीस लोग थे जो बिहार के किशनगंज तक गए हैं, जिसमें सात ज़िलों के लोग हैं जो वहाँ के विभिन्न ज़िलों में भेजे जा रहे हैं। यहाँ पे प्रशासन ने इनको खाने पीने की इनकी व्यवस्था की गई थी। इनको दोपहर का लंच भी, जैसे अभी दस बजे ट्रेन गई तो दोपहर का लंच साथ में इनको दे दिया गया है। पीने का पानी दिया गया है इन्हें। इनको एक भेंट के रूप में इनको एक गमछा जैसे कि दिया गया है। मास्क बांटे गए हैं जो हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है चरखी दादरी के जो महिलाएं हैं वो उनको बना रही हैं, जिससे एक एक सरकार को इकोनॉमी को भी फ़ायदा हो रहा है और श्रमिकों के लिए भी एक अच्छी क्वालिटी का मास्क उपलब्ध करा पा रहे हैं।
अब इन लोगों के अपनों से मिलने का इंतजार खत्म होगा और ये लोग राहत की सांस ले सकेंगे।